हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज का हमारा मॉक टेस्ट का सेशन है थर्टीन। इससे पहले और ट्वेल्व मॉक टेस्ट हो चुके हैं जो रोज़ शाम के पाँच बजे आपके PROFIT STUDY पे होते हैं। आप चाहे किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, अपने प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए हमारे मॉक टेस्ट को रोज़ शाम पाँच बजे जरूर ज्वाइन करिए और हमसे कनेक्ट होने के लिए हमारी टेलीग्राम चैनल PROFIT STUDY को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे मॉक टेस्ट में रोज़ आपको थर्टी क्वेश्चन कराया जाता है, जिसमें आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए दस सेकंड का टाइम दिया जाता है। अगर आपको और ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप वीडियो को रोककर आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो के एंड में अपना ओवरऑल स्कोर जरूर बताइएगा कि आपका थर्टी में से आउट ऑफ कितना स्कोर किए। तो चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल, चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड को जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो देखिए पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं वीडियो की। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है कि धोवन सोडा, जिसे वॉशिंग सोडा भी कहा जाता है, उसका रासायनिक नाम क्या है? Sodium bicarbonate, sodium hydroxide, sodium carbonate या फिर सोडियम क्लोराइड। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी सोडियम कार्बोनेट। क्या है इसका? Sodium carbonate. चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है। वेरी इंपॉर्टेंट है, केमिस्ट्री का क्वेश्चन है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है। रेटिनॉल, एस्कॉर्बिक एसिड, कैल्सीफेरोल या फिर टेकोफेरोल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी का रासायनिक नाम क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड। आप लोग नोट कर लीजिएगा या फिर इस क्वेश्चन का स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए कि हजामत बनाने के लिए, मतलब सेविंग करने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है, किस मिरर का यूज़ किया जाता है? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या फिर गोलीय दर्पण। उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या फिर गोलीय दर्पण। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी की अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। क्या? अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है हजामत बनाने के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए कि द्रव का अपेक्षित घनत्व मापा जाता है। द्रव का डेंसिटी किसमें मापा जाता है? हाइड्रोमीटर में, हाइग्रोमीटर में, रेनगेज में या फिर ओडोमीटर में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी हाइड्रोमीटर में। द्रव का घनत्व किसमें मापते हैं? हाइड्रोमीटर में मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, अदिश मात्रा है जिसमें परिणाम होता है लेकिन क्या नहीं होता है। कहने का मतलब है कि अदिश एक राशि है जिसमें मात्रा होती है और इसके साथ क्या नहीं होती है, इकाई, द्रव्यमान, दिशा या फिर उपयुक्त सभी।
तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी, दिशा। अदिश में क्या होता है आपका परिणाम होता है, लेकिन दिशा मतलब आपका डायरेक्शन नहीं होता है कि किस डायरेक्शन का बात कर रहा है, ये आपका इसमें नहीं होता है। जो आपका सदिश में डायरेक्शन और दिशा दोनों, डायरेक्शन और परिणाम दोनों होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है हीरे से कांच में, ग्लास जल से कांच में, वायु से जल में या फिर वायु से कांच में। पूर्ण आंतरिक परावर्तन बोल रहा है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, किसमें? हीरे से कांच या फिर जल से कांच, वायु से जल या फिर वायु से कांच। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी कि जब जल से कांच में जाता है तो हमारा टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, जिसे टी आई आर कहा जाता है, वो होता है। कब? जब जल से कांच में हमारा प्रकाश जाता है तब। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। क्वांटम सिद्धांत एडिसन, न्यूटन, मैक्स प्लांक या फिर कूलम। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन सी कि मैक्स प्लांक। क्या मैक्स प्लांक क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक हैं? क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब में क्या प्रभाव पड़ता है? स्थिर रहता है, घटता है, बढ़ता है या फिर कोई प्रभाव नहीं, मतलब अर्थात कोई नहीं, ऊंचाई बढ़ने के साथ। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, घटता है। मतलब हम जैसे जैसे वायुमंडल की ओर जाते हैं वैसे वैसे क्या होता है, प्रेशर, वायुमंडलीय दाब कम लगने लगता है, घटता जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए कि निम्न में से कौन सा तत्व सभी यौगिक बनाता है, सभी के साथ यौगिक बनाता है? क्रोमियम, पोटेशियम, एल्युमिनियम या फिर सोडियम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए कि क्रोमियम जो है वो सभी के साथ यौगिक बनाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, हाइड्रोफोबिया रोग होता है जीवाणु द्वारा, कवक द्वारा, विषाणु द्वारा या फिर प्रोटोजोआ द्वारा। और ये क्वेश्चन आपका बहुत बार आरआरबी में, एसएससी में और पुलिस में, इन तमाम तरह के एग्जामों में ये क्वेश्चन को बार बार रिपीट किया, इसीलिए क्वेश्चन को आप लोग नोट करके या नोटबुक में या फिर स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। तो देखिए हाइड्रोफोबिया रोग होता है जीवाणु द्वारा, कवक द्वारा, विषाणु द्वारा या फिर प्रोटोजोआ द्वारा।
तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका ऑप्शन सी कि बीजाणु द्वारा। मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको जीवाणु द्वारा, कवक द्वारा, बीजाणु द्वारा और प्रोटोजोआ द्वारा कौन कौन सा रोग होता है और किस किस अंग को प्रभावित करता है उसमें आपको पता चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, सोना किस अम्ल में घुल जाता है? आसानी से सोना किस अम्ल में घुल जाता है? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, सांद्र नाइट्रिक अम्ल, अम्लराज या फिर एसिटिक अम्ल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी अम्लराज। अम्लराज में सोना का सॉल्यूशन इजीली हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, यदि किसी पिंड के संवेग को 50 परसेंट बढ़ा दिया जाए तो गतिज ऊर्जा में क्या होगा? संवेग मतलब होता है मोमेंटम। अगर किसी वस्तु का मोमेंटम हम 50 परसेंट बढ़ा दें तो क्या होगा? बताइए इसका आंसर। 50 परसेंट बढ़ जाएगा, 50 परसेंट घट जाएगा या फिर 125 परसेंट बढ़ जाएगा या 125 परसेंट घट जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी कि 125 परसेंट बढ़ जाएगा। अगर हम पिंड के संवेग को 50 परसेंट बढ़ा देते हैं तो हमारा गतिज ऊर्जा क्या होगा? 125 परसेंट बढ़ जाएगा। गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है half M V square. Question number thirteen देखिए कि परमाणु बम आधारित है नाभिकीय संलयन पे, अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन या फिर अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन या फिर सभी। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका right answer of this question C है कि अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर आधारित है परमाणु बम। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, लार में पाए जाने वाला एंजाइम जो कि स्टार्च को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है वो क्या है? माल्टोज, जाइमेस, लिपेस या फिर एरिपिसन। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन ए माल्टेस। क्या होता है लार में पाए जाने वाला एंजाइम जो स्टार्च को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है वो क्या है? माल्टेस। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, पेट्रोल में विषैला विषैला पदार्थ जो मिश्रित होता है वो क्या है? ब्यूटेन, टेट्राएथिल लेड या फिर नाइट्रोक्यूलिन या डीडीटी। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन बी टेट्राएथिल लेड। क्या है? Tetraethyl lead. Question number sixteen देखिए, हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? मतलब नेचुरल स्रोत क्या है हाइड्रोकार्बन का? कच्चा तेल, जीवभार, कार्बोहाइड्रेट या फिर कोयला।
तो क्वेश्चन नंबर 16 का आपका सही जवाब है ऑप्शन ए कच्चा तेल। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है हमारा? कच्चा तेल। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, किस गैस का प्रयोग सिगरेट लाइटर में होता है? चार ऑप्शन देखिए, ब्यूटेन, मीथेन, प्रोपेन या फिर रेडॉन। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन ए ब्यूटेन। ब्यूटेन से आपका सिगरेट लाइटर में प्रयोग होता है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, कवक विज्ञान के जनक कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट है, माइकेली, केसी मेहता, स्टीफन हेंस या फिर ईजे बटलर। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आपका राइट आंसर है ऑप्शन ए माइकेली। क्या माइकेली कवक विज्ञान के जनक थे? क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, अप्थालिमक का संबंधित किससे है? नाक से, मुंह से, जीभ से या फिर आंख से? तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन डी की आंख से। अप्थालिमक का संबंधित किससे है? आंख से। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, ध्वनि तरंगे हैं अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ या फिर विद्युत चुंबकीय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए अनुदैर्ध्य। जितनी भी ध्वनि तरंगे हैं वो अनुदैर्ध्य होती हैं। क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटन होता है। एक कार की बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघटन होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से, सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल या फिर आसुत जल। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक अम्ल, मतलब H two S O four, king of acid भी जिसे कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए कि प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचलन अधिकतम होता है? बैंगनी का, लाल का, नारंगी का या फिर हरा का? तो क्वेश्चन नंबर 22 का सही जवाब है आपका ऑप्शन ए कि बैंगनी का आपका विचलन सबसे ज़्यादा होता है। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, निम्न में से अस्थायी कण है, मतलब अस्थायी कण पूछ रहा है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या फिर सभी। तो क्वेश्चन नंबर 23 का आपका सही जवाब है right answer of this question option C neutron. Neutron आपका हमेशा अस्थायी कण के रूप में माना जाता है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए कि ब्लू बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? पॉलीएथिलीन, पॉलीएमाइड, पॉलीप्रोपेथिन या फिर पॉलीकार्बोनेट। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका ऑप्शन डी कि पॉलीकार्बोनेट का यूज होता है कब? जब बुलेट प्रूफ कोई चीज़ बनाना हो तब पॉलीकार्बोनेट का यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि कहलाती है, पिट्यूटरी, थायराइड, थाइमस या फिर पैराथायराइड।
तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन ए की पिट्यूटरी। पिट्यूटरी को हम किस रूप में देखते हैं? मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि के रूप में। क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? खसरा, मलेरिया, पोलियो या फिर टीबी। वेरी इंपॉर्टेंट है, खसरा, मलेरिया, पोलियो या फिर टीबी। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका ऑप्शन डी टीबी। टीबी रोग किससे होता है? जीवाणु के कारण होता है। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, फ्यूज के पदार्थ का होना चाहिए उच्च प्रतिरोध, निम्न प्रतिरोध, उच्च नमनीयता या फिर उच्च गलनांक। जो हम घर में हमारा फ्यूज़ लगा होता है वो होना चाहिए हाई रेजिस्टेंस का या फिर लो रेजिस्टेंस का, या फिर हाई नमनीयता या फिर उच्च गलनांक। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका ऑप्शन बी कि निम्न गलनांक, मतलब लो रेजिस्टेंस का। क्या रेजिस्टेंस उसका लो होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा होता है ऋणात्मक शून्य, एक शून्य के बीच या फिर एक से ऊपर। जीरो होता है या फिर नेगेटिव होता है या एक और जीरो के बीच में होता है या फिर वन से ऊपर होता है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका ऑप्शन ए की ऋणात्मक होता है। गैस का गुणांक हमेशा ऋणात्मक होता है, मतलब नेगेटिव में। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए कि एस्पिन का रासायनिक नाम क्या है? एसिटिक अम्ल, ट्राइक्लोरोमीथेन, एस्कॉर्बिक अम्ल या फिर एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है आपका ऑप्शन डी की एसिटाइल सैलिसिलिक अम्ल एस्पिन का रासायनिक नाम होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, राइट लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का। सूर्य की किरणों का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म करता है? इंफ्रारेड किरणें या फिर कॉस्मिक किरणें, पराबैंगनी किरणें या फिर रेड लाइट किरणें। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब है ऑप्शन ए इंफ्रा इंफ्रारेड किरणें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करिएगा। ये बात आप लोग याद रखिए कि मॉक टेस्ट रोज़ होता है हमारे चैनल पे रोज़ शाम पाँच बजे। तो चलिए मिलते हैं कल इसी टाइम में रोज़ शाम पाँच बजे। तब तक के लिए धन्यवाद।